दोस्तों, आज हम इस video में बात करने जा रहे हैं टाइम से रिलेटेड जितने भी सारे फॉर्मेट हैं एक्सेल में, उसके बारे में हम आपको पूरा deeply नॉलेज देने वाले हैं। बहुत सारे एक्सेल यूजर इस प्रॉब्लम का सामना करते हैं और जब कैलकुलेशन की बारी आती है टाइम से रिलेटेड तो बहुत सारे लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि आखिर हमारा रिजल्ट जब हम टाइम को सम कर रहे हैं तो सही क्यों नहीं आ रहा। तो इस सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आज आपको इस video में मिलने वाला है। अगर आपने ये वीडियो लास्ट तक देख लिया तो जितनी भी सारी प्रॉब्लमें हैं, टाइम से रिलेटेड हो, चाहे कैलकुलेशन से रिलेटेड हो, चाहे फॉर्मेट से रिलेटेड हो, सारी प्रॉब्लमें आपकी दूर हो जाने वाली है और आपको और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। तो आइए वीडियो को आरंभ करते हैं। Namaskar Dosto, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफर, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अभी तक आपने बेल आइकन प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कर ले, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। क्योंकि यहाँ आपको basic Excel, advance Excel, Microsoft Office, Power BI, Power Query, macro, BVA काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलता है। तो आइए अपने वीडियो की ओर मूव करते हैं। दोस्तों, जब आप एक्सेल में कोई भी टाइम का फॉर्मेट लिखते हैं, जैसे आपने लिखा बारह बज के दस, ठीक है, और आपने आगे एएम भी नहीं लगाया और पीएम भी नहीं लगाया और आपने क्या किया, इंटर मार दिया, तो अब क्या होगा, इस सेल का पार्टिकुलर इस सेल का फॉर्मेट हो जाएगा एच एच एम एम। मतलब आप देखिए, मैं कंट्रोल वन करूंगा तो देखिए इस सेल का क्या है कस्टम फॉर्मेट, देखिए H H M M by default हो जाएगा, क्योंकि ना आपने ए एम लगाया ना आपने पी एम लगाया, यानी ये रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग चलेगा। मतलब आप समझ लीजिए जैसे चौबीस घंटे के अकॉर्डिंग चलेगा। अब मान लीजिए आपने यहाँ लिखा चार बज के, ठीक है, दस एंड पीएम आपने लगा लिया, तो मैंने आपको क्या बताया, इस सेल का फॉर्मेट रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग हो चुका है, यानी चौबीस घंटे के अकॉर्डिंग। तो देखिए ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, ये सोलह दस हो जाएगा। तो ये देखिए जैसे मैं एंटर मारूंगा तो ये क्या हो जाएगा, सोलह दस, ये देखिए हो गया, क्योंकि आपने स्टार्टिंग में ही इसका फॉर्मेट क्या कर दिया, एच एच एम एम, ठीक है। अगर आप इसका फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं तो कंट्रोल वन प्रेस करिए, फॉर्मेट सेल्स का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ एक फॉर्मेट होता है H M M A M oblique P M, ठीक है। इसको आप डबल एच भी लिख सकते हैं, देखने में अच्छा लगेगा। देखिए जीरो फोर हो गया, अगर एक एच रहेगा तो सिर्फ फोर आएगा, ठीक है, इसलिए हमने यहाँ डबल एच कर दिया, ठीक है। और ओके, तो अब देखिए इसका फॉर्मेट चार बज के दस पी एम हो गया, ठीक है। अब मान लीजिए आपने लिखा सोलह बज के दस, ठीक है, यानी आपने रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग लिखा, लेकिन इसका फॉर्मेट हमने क्या कर दिया, ए एम पी एम के अकॉर्डिंग कर दिया, तो ये ऑटोमेटिक चार दस पी एम ले लेगा, ये देखिए, ठीक है। तो अगर आप सेल में कोई भी टाइम लिखते हैं, अगर आप ए एम पी एम नहीं लगाते तो वो बाय डिफ़ॉल्ट वो क्या फॉर्मेट ले लेगा, रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग, 24 आवर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर आप मान लीजिए ए एम पी एम लगा देते हैं तो उसका फॉर्मेट क्या हो जाएगा, H H M M A M oblique P M, यानी ए एम पी एम के अकॉर्डिंग डिस्प्ले करेगा। जैसे मान लीजिए हमने लिखा दस बज के, ठीक है, चौबीस ए एम हमने लगा दिया, ठीक है। तो अब इसका फॉर्मेट क्या हो गया, ए एम पी एम के अकॉर्डिंग हो गया। ये देखिए कंट्रोल वन, तो देखिए इसका फॉर्मेट क्या हो गया, H M M A M oblique P M हो गया, ठीक है। बहुत सारे एक्सेल यूजर इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर हम जब सोलह दस लिख रहे हैं तो ये बाय डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट चार दस पी एम क्यों ले ले रहा है, क्योंकि आपने उसका format A M P M कर दिया है स्टार्टिंग में ही। जैसे यहाँ देखिए मैंने इसका format A M P M कर दिया है, तो अब अगर हम यहाँ सोलह दस लिखेंगे रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग तो ये ऑटोमेटिक चार बज के दस पी एम ले लेगा, ये देखिए, ठीक है। अगर आप स्टार्टिंग में ही फॉर्मेट अगर आप लिखेंगे सोलह दस जैसे आपने लिखा इंटर मारा, तो अब क्या होगा, इसका फॉर्मेट क्या हो गया, एच एच एम एम यानी रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग हो गया। तो अगर आप अब इसमें लिखेंगे चार बज के दस, मान लीजिए आप पी एम लिखेंगे तो इस सेल का फॉर्मेट क्या हो गया है रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग, तो ये ऑटोमेटिक सोलह दस कर देगा, ये देखिए, है ना। तो आशा है आपको फॉर्मेट से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अगर आप इसका फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं, राइट क्लिक करिए, फॉर्मेट सेल्स पे जाइए, ठीक है। यहाँ आप कस्टम दिया गया है, एच एच एम एम मतलब हो गया आपका रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग 24 आवर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। H M M A M oblique P M हो गया आपका ए एम पी एम के अकॉर्डिंग टाइम डिस्प्ले करेगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो यहाँ जो ये दो फॉर्मेट है सबसे इंपॉर्टेंट है H M M A M oblique P M यानी ए एम पी एम के अकॉर्डिंग टाइम डिस्प्ले करेगा, और एच एच एम एम यानी 24 आवर्स के अकॉर्डिंग टाइम डिस्प्ले करेगा। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। आशा है आपको फॉर्मेट से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ काफ़ी कुछ आपको नया सीखने मिलने वाला है, क्योंकि वहाँ हमारी डेली शॉर्ट्स वीडियो आती है जिसमें काफ़ी कुछ हम आपको नया सिखाते हैं, आपके नॉलेज को बूस्ट करते हैं। तो जल्दी से आइए इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और मैं यहाँ आपको ये डिस्प्ले भी कर दे रहा हूँ। तो अब चलिए हम अपने एग्जाम्पल की ओर चलते हैं, जो हमारे कैलकुलेशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लमें आती हैं उसको भी समझ लेते हैं। तो यहाँ हमारा देखिए स्टार्ट टाइम है, एंड टाइम है एंड टोटल वर्किंग आवर्स यहाँ दिया गया है, मुझे कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब मान लीजिए कोई भी एम्प्लॉय हमारा दस बज के बारह मिनट पे आता है और शाम को छः बज के दस बजे चला जाता है, इसी तरह टाइम दिया गया है, ठीक है। जब आप लास्ट में आएंगे तो हमारा नाइट शिफ्ट भी है, यानी छः बजे एम्प्लॉय आता है शाम को और सुबह आठ बजे जाता है, ठीक है। तो ये सारा हमको वर्किंग आवर्स निकालना है। तो अभी प्रॉब्लम क्या आती है आप देखिए, हम लिखेंगे इक्वल टू, मान लीजिए हमारा इन टाइम में से हमने माइनस कर दिया स्टार्ट टाइम को, तो ये हमारा आ गया सात घंटा अंठावन मिनट इसने वर्क किया। ये आपको हमेशा ए एम में डिस्प्ले करेगा, ये इसकी बाय डिफॉल्ट सेटिंग है। आप क्या करिए, सबसे पहले इस पूरे को सेलेक्ट कर लीजिए, राइट क्लिक करिए, फॉर्मेट सेल्स पे आइए, कस्टम पे जाइए, इसका फॉर्मेट रेलवे टाइम के अकॉर्डिंग कर दीजिए, एच एच एम एम कर दीजिए, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फोर आवर्स के अकॉर्डिंग डिस्प्ले करेगा, सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ओके कर दीजिए। तो देखिए सात घंटा अंठावन मिनट ये हमारा वर्किंग आवर्स हो गया, ठीक है। अब हम इसको ड्रैग कर देते हैं, तो इसका हो गया नौ घंटा पचास मिनट इसने काम किया और इसने दस घंटा बारह मिनट काम किया, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है आपको। अब हमारी प्रॉब्लम क्या आ रही है, इसमें रिजल्ट हमारा गलत आ जा रहा है। क्यों गलत आ रहा है आप देख रहे हैं, इसने शाम को स्टार्ट किया है काम छः बजे और सुबह आठ बजे ख़त्म किया है। तो ये जो वैल्यू है हमारी ये लेस देन वैल्यू है, इससे कम है। तो हम क्या कर रहे हैं, कम वाली वैल्यू में से ज़्यादा को घटा रहे हैं, तो हमारा रिजल्ट क्या आता है, माइनस में आता है। तो इसलिए इसमें ये एरर शो कर रहा है। तो यहाँ देखिए क्या है, इन टाइम हमारा क्या है, बड़ी वैल्यू है और इसमें से हम छोटी वैल्यू को घटा रहे हैं तो हमारा रिजल्ट सही आ रहा है, एग्जैक्ट आ रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ हमारी वैल्यू ए एम में है तो ये हमारी छोटी वैल्यू है और इसमें से हम क्या घटा रहे हैं, बड़ी को घटा रहे हैं, तो माइनस में आता है रिजल्ट, इसलिए ये एरर शो कर रहा है। तो अब आप इसको फिक्स कैसे करेंगे, आइए समझते हैं। आपको इस पूरे को डिलीट कर दीजिए। हम क्या करेंगे, यहाँ एक फॉर्मूला लगाएंगे, if condition equal to if, ठीक है, लॉजिक टेस्ट क्या देंगे, this value is greater than, इससे अगर ये ग्रेटर देन है, ठीक है, इन टाइम अगर इससे ग्रेटर देन है, बड़ा है, तो क्या कर दो, हमारा रिजल्ट हमें दे दो क्या, दिस माइनस एंड दिस, ठीक है। और फॉल्स, अगर फॉल्स है तो हम क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा, हम करेंगे क्या, इसमें क्या करेंगे, प्लस वन जोड़ देंगे, ठीक है, एंड माइनस कर देंगे दिस, ठीक है, ब्रैकेट बंद किया और इंटर, तो हमारा रिजल्ट ये आया। कॉपी किया और इसको पेस्ट कर दिया, तो देखिए हमारा रिजल्ट आ गया, ठीक है। तो हमने किया क्या, ये वैल्यू अगर हमारी बड़ी है इससे स्टार्ट टाइम से, तो इसमें से हमने इसको माइनस कर दिया, लेकिन यहाँ हमारी क्या हो रही थी, ये वैल्यू छोटी हो जा रही थी, तो छोटी हो गई यानी फॉल्स हमारा रिजल्ट हो गया। तो उस सिचुएशन में हमने क्या किया, इसमें वन जोड़ा और फिर माइनस किया, तो देखिए यहाँ हमारा चौदह घंटा आ गया, ठीक है। अब हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, जब हम इसे सम करते हैं तो हमारा रिजल्ट नहीं आता ठीक से। आइए देखते हैं कैसे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ अल्ट के साथ इक्वल टू किया सम के लिए, तो क्या रिजल्ट आ रहा, पाँच, पाँच घंटा, इन सारे का सम पाँच घंटा आएगा, सात घंटा अंठावन सेकंड तो यही हो जा रहा है। आखिर ये पाँच घंटा क्यों आ रहा है, पहले इसको समझ लीजिए। एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे होते हैं, ठीक है। तो जैसे चौबीस घंटा हो रहा है, ये फिर से एक से स्टार्ट कर रहा है। जैसे मान लीजिए यहाँ से यहाँ चौबीस घंटा हुआ तो ये फिर से एक से स्टार्ट करेगा। आपका कॉन्सेप्ट और भी ज़्यादा क्लियर करते हैं, रुक जाइए। हम यहाँ लिखते हैं दस, ठीक है, ए एम, ठीक है, दस हमने लिखा ए एम, राइट, यानी हमने आठ घंटे की ड्यूटी रखा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ छः पी एम कर देते हैं, ठीक है, और इंटर, तो ये आठ घंटा हो गया। सभी में हमने यही किया, यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर दिया। इसका भी हमने क्या किया, छः से हमने कितना कर दिया, हमने छः से इसको मान लीजिए हमने कर दिया चार ए एम, ठीक है, चार ए एम, ठीक है, सॉरी टू ए एम कर दिया हमने, टू ए एम, ठीक है। तो ये भी हमारा आठ घंटा हो गया और ये हमारा चलिए ग्यारह घंटा हो गया। तो अब आप देखिए रिजल्ट क्या आ रहा है, उन्नीस घंटा। आखिर उन्नीस घंटा क्यों आ रहा है, अब इस चीज़ को समझ लीजिए। हमने आपको क्या बताया, चौबीस घंटा जैसे होगा फिर से एक से स्टार्ट होगा, तो आठ आठ सोलह आठ तीन चौबीस यहाँ हो गया, तो एक से फिर स्टार्ट करेगा। तो एक से जब स्टार्ट किया इसने तो आठ और ग्यारह आठ उन्नीस हो गया, तो देखिए ये उन्नीस दिखा रहा है। अगर मान लीजिए यहाँ चौबीस हो जाता तो फिर से ये एक से स्टार्ट करता है। जैसे मान लीजिए यहाँ हम टू ए एम हमने लिखा है, यहाँ मान लीजिए हम लिख देते हैं ग्यारह ए एम, ठीक है, ग्यारह और ए एम लिख देते हैं। ये देखिए तो सत्रह, तो देखिए क्या हुआ, आठ आठ सोलह आठ तीन चौबीस, तो फिर एक से स्टार्ट करेगा, तो सत्रह और ग्यारह कितना हो जाएगा अट्ठाईस, तो चौबीस जैसे चौबीस हुआ एक से स्टार्ट करेगा, तो देखिए यहाँ आ गया चार। तो इसको आप कैसे फिक्स करेंगे, कुछ नहीं करना, इस पर राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल्स पे जाना है, कस्टम पे जाना है, यहाँ H H M M format है, इसके आप क्या करेंगे, एच एच के आगे एंड पीछे स्क्वायर ब्रैकेट आप लगा देंगे, ठीक है, और इंटर।
तो आप देखेंगे आपका रिजल्ट आ चुका बावन घंटे। तो आप अगर इसे जोड़ेंगे आठ तिक चौबीस, ठीक है, चौबीस सत्रह कितना हो गया आपका इकतालीस, इकतालीस और ग्यारह कितना हो गया बावन घंटे। तो देखिए रिजल्ट आ गया बावन घंटे, ठीक है। कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट करके पूछ सकते हैं। आशा आपके सारे कॉन्सेप्ट टाइम से रिलेटेड क्लियर हो गए होंगे। कोई भी कंफ्यूजन है इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करिए, वहाँ मैसेज करके आप मुझसे बात कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।